नमस्का फ्रेंड्स आरेस ग्यान यूट्वी चैनल में आपका हर्दिक श्वागत है जैसे कि अब देख रहें कंप्यूटर स्क्रीन बर रेल्वी रिकूर्मेंट बोर्ड मिनिस्टी अब रेल्वी गवर्मेंट ऑफ इंडिया आर आर वी टेक्निशन का फॉर्म स्टार्ट है तो जो भी आप जोन या जो भी वह स्लेक्ट करेंगे जहां पर अप्लाई करना चाहते हैं वह पाल में चैन नहीं में चंडीगड में तो इसको स्लेक्ट करेंगे जैसे अब नेस्ट करेंगे तो डिटेल आपकी ऑटोमेटिकली फेच हो जाती है कुछ भी आपको आप फिल अपलोड करना यह बहुत ही मेहत्पूल है आरारवी टेग्नीशन में इस चीज का बिस्ति ध्यान रखें जो भी नीव फर्म बढ़ रहे हैं तो उसमें बिना वाइट वैग्ग्राउंड के फोटो अपलोड नहीं हो रही है तो प्लीज वाइट वैग्ग्राउंड अच्छ यहां पर मुवाइल नंबर पासफ़र्ट को डाल कर जो है केप्चर फिल करते हूं लौगइन कर लीटे यह पासफ़र्ट भूल गए तो पासफ़र्ट को फोर्गेट कर लीजिए गा और इसके दुवारा से लोगइन कर लीजिए गा दोस्तों आप देख पार होंगे टेकन यहां पर टेक्नीशियन फरस्ट सिगनल का भी आप फॉरम है तो आप जिस भी पोस्ट के लिए करेंगे बट जो पेमेंट का जो प्रोस्ट जब उस सेम होगा तो यहां पर आप प्रोस्ट पूरत देख सकते पेमेंट को कैसे करना होता है देखी जैसे फॉर्म अपने फिल कर लिए अच्छे से चेक कर लिए पढ़िया से ठीक अब आप यहां पर आ चुके हैं यह फिर पेमेंट को पर पहुंच चुके हैं तो इसको आप लॉगाउट कर दीजिए ब्राजर से उसका दोवारा से रन कर आईए अच्छे से उबन करिए क्योंकि सब लोग हम पहले से सब खना हे और और से कर दीजिए अधम नहीं है तो आप कर दीजिए लیکिन थोड़ा हैं अब कि गन्टे बाद पर लिक्कत कर लिए हैं तो बito याप्सिन का बटन हाईलाइट हो जाएगा यह प्रेंट मैं यह प्रेंट्स में भी पेमेंट आ चाहिए और अब बोड खैए प्रिंट यहाँ पेमेंट से चीर बथे जाएगा मैं heroic प्रिंट यहां आपका जनरेट हो जाएगा प्रिंट में भी पेमेंट की डिटेल्स आनी चाहिए ठीक है और यह वेरीफाइब बटन ने इस टॉब देखेगा आपको ठीक और यहां पेमेंट का बटन भी जैसे आपको देखेगा और जो एपलिकेशन स्टेटस यहां आपको पेमेंट सक्सिस देखाएगा और मोडिफिकेशन स्टेटस जो है अभी यहां बंद है सायद पेमेंट होने के बाद यहां सूख करें बट इसमें अधी मोडिफिकेशन होगा तो आप करेक्शन डेट में करेक्शन कर सकते चुकि इसलिए नहीं हो सकता क्योंकि एल्पी के थ अब हम आपको यह बता दें जैसे पेमेंट फेल्डे सक्सिस हुआ है तो यहां पेंडिंग आपको देखेगा चौबच से 48 घंटे के अंतिया करना है यहीं लास्ट डेट नजदिक है तो आप पेमेंट दौरा करने की बारे में सूख सकते हैं कर सकते हैं यहीं समय है और समय करने से पहले आप फॉर्म कर रहे हैं तो ट्रैफिक कम होगा उस टाइम पे आप हैल्प्लाइन नंबर इमेल आइडी का यूज जरूर करिएगा डेस रोड पर लिखा रहता है उसका लिंक आपको डेस्क्रिस में दे दूंगा तो वहां से क्लिक करके हैल्पान नंबर को नो सब्सक्रिक करने से क्या होगा तो यहां पेमेंट सब्सक्रिक कर लेंगे यहां पेंडिंग देखेगा और पेंडिंग आपको देखेगा बात आप समझ रहे हो ना हाँ ऐसा होता कव्यों का पेमेंट सक्सेज होने के स्सिति में भी पेमेंट गीट्वे से सक्सेज नहीं हो पाता है तो उसके लिए आप 24-48 गंटे वीट करेंगे फिर से लॉग इन करेंगे और वेरिफाइब बटन का यूज करेंगे याप और उसके बाद आपका समादान होने क समबाबना बढ़ जाती है तो जो नी उसर है वो क्या करेंगे यहां पर सबसे पहले पे नाओ बटन है और जिसी फ़र्म समिट करते हैं जो है ऑप्सन आ जाता है और मैं एक फ़र से रिपीट करना चाहूंगा कि जब पैमेंट आपका सक्सेज होगा तो यहां पैमेंट सक् अकसेस होने की स्तती में यहां आप देख रहे हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर पेमेंट डिटेल्स और यहां रिफंड पॉलसी यह रिफंड पॉलसी क्या है रिफंड पॉलसी में आपने तिस सई से एकाउंट डाला होगा तो फ़र्स्ट सीवीटी यानि की कंप्यूटर नियमा की अनुसार ठीक है हाँ और यदि जो पेमेंट हम लोग कर रहे हैं यह वाला पेमेंट जो फॉर्म वाला पेमेंट है यह अपका फिल्ल हो गया है और आपका प्रिंटाउट नहीं निकल पारा जैसे कि अब कुछ दिर पहले चर्चा कर रहे थे तो उसके लिए आपक प्रिंट करना होगा जैसे आप फॉर्म को सब्सक्राइब करेंगा और सीधा प्रिंट करेंगा फटा पर प्रिंट करते हैंगे पेमेंट आपका सब्सक्राइब करेंगे और अपना एकाउंट भी चेक करते रहेंगे कहीं फीस रफंड तो नहीं हो गई है तो फिर से आप दुवारा सब्सक्राइब करके अपनी फॉर्म को सक्सेश्व बना सकते हैं दो तरीके का सिस्टम है इसमें एक तो जो सक्सेश्व प्रिंट आउट निकले का विद पेमिंट के निकलेगा उसके लिए जो रिफंड होगा वो पस्ट करेंगे तो फिर फिस वापस होगी ठीक है आप जो यह वाली चीज अलग है और जो फॉर्म में पीस अकट रही है वह चीज एक अलग वाता है ठीक है तो अब यहां पर आपको प्रोसीड पर केलिक करना होगा तो यह पर यहां पर जब आपको यह उड़र नमर डाल कर आप अपने पेमिंट की इस्तितिय को अच्छी से चेक कर सकते हैं इसका भी लिंक को वीडियो को डियरेक्ट लिंक आपको प्रोबाइट करा देंगे तो चलिए यहां पर किलिक करके देख लेंए किस फ्रकार की यह व सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आप कर पाएंगे यहां से ठीक है और बाकिम फेल्ड हुआ है और पेमिंट कट गया कभी कुछ सर्वर इश्यू हो जाता जो स्टेटस यहां से शोर नहीं करता है तो उसके लिए आप हेले नमबर इमेल का जरूरू करिएगा तो यहां पर ओटीपी आ चुका है ओटीपी डाल कर मेक पेमिंट कर देंगे और आपका प्रिंट आउट जो है सक्सेस्फुल हो जाता है स्टेटस देखने के लिए यह तो रिडारेक्ट होगे आप पहुंचे कि वहाँ पर या फिर द्वारा से लॉगिन करेंगे अप्लिकेशन इस्ट्रीम जाएंगे वहां पर देख सकते जैसा कि मैंने आपको बताया है एप्लिकेशन जो स्टेटस से वह बिल्कुल के लियर होना चाहिए वहां पर कि जब आपका पेमेंट अपडेट चोविस सटालेश बातर गंटी में या फिर पेमेंट आपका तुरंद का तुरंद सक्सेसल होता है और रिडारेक्ट होगे आप यहां तक पहुंच पाते हैं या फिर दुबारा से लोगिन करते हैं कुल मिलाकर स्टेटस की जोस्तिती है है वो ऐसी होनी चाहिए तब ही आपका फॉर्म एक्सेप्ट होगा तो यहां दिख सकते हैं जो स्टेटस है वो यहां क्या देखा रहा है पेमेंट कंप्लीट यह आपका होना चाहिए ठीक है और यह पेन आपको बटन यह डल हो जाएगा यानिकी स्टॉप हो जाएगा फिर द्वारा पेमेंट नहीं कर पाएंगे पेमेंट सक्सेस्वल होने की स्थी मेरीफाइब बटन भी काम नहीं करेंगा तो चुका है उसके वाद यहां से प्रिंट आउट भी निकाल सब्सक्राइब कर सकते हैं तो फ्रेंट्स आपको वीडियो कैसा लगा दी पसंद आया तो लाइक सब्सक्राइब करें किसी वाश्चा के लिए कमेंट जरूर करें वीडियो देखने के लिए आप बहुत धन्वाद नमस्कार जैहिंद भारत